अब यहाँ एक मसला आता है कि जानवर कितना बड़ा होना चाहिए, उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए, तो कैसा जानवर होगा। तो इसके ताल्लुक से हमको मिलता है कि उम्र कितनी होनी चाहिए। तो सही Muslim की रिवायत है, सही Muslim हदीस नंबर 1963 कि Allah के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला तस्मऊ इल्ला मुसिन्नतन, कि ला तस्मऊ इल्ला मुसिन्ना, कि दोंदे के अलावा कोई जानवर जिबा मत करो, लेकिन अगर तुमको वो मिलना मुश्किल हो जाए तो तुम भेड़ का खेरा जिबा करो। यानी वो मुश्किल हो जाए तो दोंदा किसको कहते हैं? दोंदा उस जानवर को कहा जाता है कि जिसके दो दांत टूटकर नए आ गए हों, उसको कहते हैं दाता जानवर, यानी दांत वाला जानवर जिसके दो दांत टूट कर नए आ गए हों। उम्र से इसके अंदर कोई वो नहीं है कि इतने साल का हो। जिस तरह हम देखते हैं आम लोग कहते हैं एक साल का हो तो चल जाएगा, एक साल का हो तो चल जाएगा, लेकिन वो ऐसा नहीं है। वो उसके लिए जो इसमें Allah के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कहा वो ये कहा कि जो है ला तस्मू इल्ला मुसिन्ना, कि वो दो दाता जानवर होना चाहिए, उसकी दांत टूट कर वापस आ गए हैं तो वो जानवर इसके अंदर तुम जिबा करो। अब इसके अंदर जो है कुछ उलमाओं ने इसके अंदर कई चीज़ें जो बतलाई हैं, वो क्या बतलाई हैं उन्होंने कि उन्होंने साल भी बता दिया कि ऊँट जो है 4 साल के बाद में 5वें साल लग गया हो तो उसको जिबा कर सकते हैं। इसी तरह जो है गाय बैल के अंदर है तो उसमें उन्होंने कहा कि 3 साल पूरे करके चौथे साल लग गया हो तो उसको जो है कुर्बान किया जा सकता है। इसी तरह बकरा जो 1 साल के ऊपर हो तो कुर्बान किया जा सकता है। लेकिन हम यहाँ पर ये मसला देखिए तो यहाँ Allah के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मसन्ना कहा जाता है दो दांत वाले को, दांत को कहा जाता है, यानी दो दाता, उसको मसन्ना कहा जाता है। और ऐसे जानवर को कहा जाता है जिसके दूध के जो दांत हैं वो टूट कर नए आ गए हों। वैसे हालांकि आप देखेंगे तो जानवर जो है अपने हम देखते हैं कि हमारे इंसान के जो बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं कि वो बगैर दांत के पैदा होते हैं, लेकिन जानवर दांत के साथ ही पैदा होता है, दांत ही आते हैं उसके। तो दूध के दांत हमारे जैसा ना सोचे कि हम जैसे हमारे इंसानों के जो बच्चे के दांत नहीं होते बाद में आते, तो उनके वो दांत के साथ ही पैदा होता है। लेकिन वो जो दांत उसके पेट के होते हैं वो टूट जाते हैं, उसके बाद दो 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 उसके दांत टूटते हैं और नए दांत आते हैं, तो वो उससे मुराद है, तो ये दांत उसके होने चाहिए। तो इसको फिर अगर वो ना मिल पाए तो फिर भेड़ का खेरा जिबा कर सकते हैं, भेड़ का खेरा इसमें जिबा कर सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पर यह मसला आता है कि इस हदीस के अंदर कि कई लोग हमारे यहाँ पर आम मसला है कि लोग कहते हैं कि नहीं 1 साल का हो गया, 1 साल का जो जानवर है बकरा तो उसको क्या जिबा कर सकते हैं, हो जाता है 1 साल का, आम मसला है। लेकिन यहाँ पर अगर हम इसको, क्योंकि इसमें इख्तिलाफ़ क्या हुआ कि इसके अंदर जो है कहा जाता है, वो कहते हैं कि मसना मतलब होता है साल वाला और हदीस में है दांत वाला, तो कहते हैं नहीं इसका मतलब है साल वाला कि 1 साल का हो तो कर सकते हैं, 1 साल का हो तो उसको कर सकते हैं। लेकिन अगर हदीस एक है और उस पर जानवर 4 हैं, अगर इस हदीस को हम उस पर ले जाएंगे तो सब जानवर पर लगेगी। तो ऊँट 1 साल का कुर्बानी नहीं किया जा सकता, गाय बैल 1 साल का नहीं किया जा सकता। तो इसी तरह जब फिर इस पर लाएंगे सिर्फ, तो इसमें जो हदीस के अंदर जानवर के अल्फाज नहीं आए, इसके अंदर सिर्फ ये बतलाया गया है कि तुम मत जिबा करो मगर दांत वाला, तो दांत वाले जानवर यहाँ पर कहा गया है। तो इसके अंदर जो है हमको ये मिलता है।
तो इससे यही करना चाहिए कि हमको जब जानवर लेने जाएं तो दाता देखना चाहिए और ये करना चाहिए। और इस पर जो है राज़े कौल जो है उलमाओं का यही है, और अगर इसको हम जो है साल पर कयास करेंगे जो सही नहीं होगा।